इस वीडियो के अंदर गाइस हम लोग बात करने वाले हैं taxes on the share market income in 2023। तो देखिए क्या क्या अपडेट और टैक्स रूल आ चुके हैं बजट 2023 के बाद में, इक्विटी डिलीवरीज के ऊपर, इंट्राडे के ऊपर, एफ एंड ओ के ऊपर, म्यूचुअल फंड्स के ऊपर, ये सारी जानकारी मिलने वाली है आपको इस वीडियो के अंदर। तो गाइस पूरा वीडियो यहाँ पे जरूर देखिएगा। तो गाइस पहले बात करते हैं हम लोग कितने टाइप के शेयर मार्केट के ट्रांजेक्शन होते हैं। तो मेनली तीन टाइप के ट्रांजेक्शन होते हैं। पहला जो होता है वो सिंपली इक्विटी डिलीवरी होता है, यानी आज किसी शेयर को अगर आप बाय कर रहे हैं तो उसको आप शॉर्ट टर्म के लिए, लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करके सेल करने वाले हैं। तो देखिए गाइस उसके ऊपर आपको जो भी प्रॉफिट होता है वो डिपेंड करेगा कितने टाइम पीरियड के लिए आपने उसको होल्ड किया है। अगर वो लेस देन ट्वेल्व मंथ्स है तो as per the tax rule वो एक तरह से शॉर्ट टर्म के अंदर काउंट होगा। अगर आपने एक साल के बाद में बेचा है तो बेसिकली वो लॉन्ग टर्म के अंदर काउंट होगा। इसके अलावा गाइस दूसरा जो ट्रांजेक्शन होता है वो इंट्राडे का होता है, यानी सेम डे के ऊपर किसी शेयर को अगर आपने खरीदा है तो सेम डे के ऊपर आपको उसको सेल आउट करना पड़ेगा शाम तक। तो अल्टीमेटली ये ट्रेडिंग का ही पार्ट होता है और इसके अंदर आपकी जितनी भी इनकम या लॉसेस होते हैं वो बिजनेस इनकम की तरह इसको ट्रीट किया जाता है। इसके अलावा जो तीसरे टाइप के ट्रांजेक्शन होते हैं वो होते हैं एफ एंड ओ, जिसको हम लोग फ्यूचर एंड ऑप्शन बोलते हैं। यहाँ पे सिंपली आप बेट लगाते हैं ऑप्शन एंड फ्यूचर्स के ऊपर और यहाँ पे भी जितनी आपकी इनकम या लॉसेस होते हैं उसको एक बिजनेस की तरह ही ट्रीट किया जाता है। गाइस टैक्स रूल्स के ऊपर आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोगों को हाईली रिकमेंड करना चाहूंगा ई लर्न मार्केट्स डॉट कॉम का stock investing made easy course. जी हाँ, इसकी राइट now का प्राइस जो है गाइस ट्रिपल नाइन है, लेकिन अगर आप मेरा कोड यूज करेंगे जिसको मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देने वाला हूं तो उसके थ्रू आपको हंड्रेड परसेंट का Discount मिलने वाला है, यानी एक प्रीमियम कोर्स आपको एकदम फ्री ऑफ द कॉस्ट मिल जाएगा। इसके लिए गाइस सिंपली आपको कुछ नहीं करना है, एनल नाउ बटन के ऊपर क्लिक करना है, आपको सिंपली साइन इन करना है। उसके बाद में गाइस यहाँ पे आपको Coupon Code का सिंपली ऑप्शन मिलेगा। तो गाइस यहाँ पे आपको सिंपली DEVCA100 लिखना है और गाइस जैसे आप अप्लाई करेंगे तो आप स्क्रीन के सामने देख सकते हैं आपका जितना भी पूरा अमाउंट था वो यहाँ पे जीरो हो चुका है, यानी एक प्रीमियम कोर्स आपको एकदम फ्री ऑफ द कॉस्ट मिल रहा है। कोर्स को गाइस सत्ताईस हजार लोगों से भी ज्यादा ने यहाँ पे एनरोल किया है। इस कोर्स के अंदर गाइस आपको सीखने को मिलेगा कि फंडामेंटल एनालिसिस क्या होता है, इंडस्ट्री और इकोनॉमिक का एनालिसिस क्या होता है, कैसे आपको एक कंपनी का जो एनालिसिस करना चाहिए, स्वॉट एनालिसिस क्या होता है, इसके अलावा एक बैलेंस शीट या जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट होती है या जो एनुअल रिपोर्ट्स होती है वो कैसे आपको पढ़ी जाती है, कैसे समझी जाती है, कैसे रेशियो का एनालिसिस किया जाता है, कैसे फंडामेंटल को समझा जाता है, ये सारी जानकारी आपको इस कोर्स के अंदर मिलने वाली है। तो गाइस देर किस बात के लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रहा हूं, अभी जाकर साइन अप कीजिए। गाइस बात करते हैं कि इक्विटी डिलीवरी के ऊपर टैक्स के रूल्स वगैरह क्या है। तो देखिए अगर आप मान लीजिए लेस देन ट्वेल्व मंथ्स यहाँ पे होल्ड करते हैं और उससे पहले अगर आप बेच देते हैं तो आपका जो भी शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन होगा तो उसके ऊपर सिंपली जो है आपको फिफ्टीन परसेंट की रेट से टैक्स देना पड़ता है। जी हाँ, यहाँ पे आपकी स्लैब रेट मैटर नहीं करती। मान लीजिए अगर आप दस परसेंट स्लैब के अंदर भी फॉल करते उसके बावजूद भी आपको फिफ्टीन परसेंट की रेट से यहाँ पे टैक्स देना पड़ेगा। लेकिन यहाँ पे मैं आप लोगों को एक इंटरेस्टिंग चीज बताना चाहूंगा, आपको यहाँ पे एटी सेवन ए के अंदर रिबेट मिल जाती है। पहले ये जो रिबेट है वो बारह हज़ार पाँच सौ रुपये की हुआ करती थी, यानी इतना जितना भी आपका टैक्स बनेगा उसमें से ऑटोमेटिकली बारह हज़ार पाँच सौ माइनस हो जाता है। लेकिन गाइस अब ये रिबेट बढ़ करके पच्चीस हज़ार रुपये बन चुकी है अगर आप न्यू टैक्स रजीम को अडॉप्ट करते हैं। यानी कि अगर आपको शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन हो रखा है इक्विटी डिलीवरीज के अंदर तो 15% आपका जितना भी होगा उस पर अगर मान लीजिए पच्चीस हज़ार रुपये तक आपका टैक्स बन रहा है तो ईजिली आप यहाँ पे बचा पाएंगे न्यू टैक्स रजीम के अंदर। इसके अलावा गाइस अगर आप एक साल बाद में इसको बेचते हैं तो सिंपली उसके ऊपर आपका लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन लगता है और वहां पे आपका एक लाख रुपए तक का प्रॉफिट एग्जेम्प्ट होता है। उसके बियॉन्ड आपका जो भी प्रॉफिट होगा उसके ऊपर सिंपली टेन परसेंट की रेट से टैक्स लगेगा और इसके ऊपर आपको कोई भी एग्जेम्पशन वगैरह नहीं मिलती है। साथ में गाइस यहाँ पे आपको जो भी कैपिटल लॉसेस वगैरह होते हैं उसके ऊपर कोई भी टैक्स नहीं लगता, लेकिन उसका काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट यूज होता है जिसको आप सेट ऑफ वगैरह कर सकते हो, जो आगे मैं आपको बताने वाला हूं। इसके अलावा गाइस बात करें कि बजट 2023 के अंदर क्या मेजर चेंजेस आए हैं, तो पहले क्या था कि मार्केट के अंदर जो लिंक डिबेंचर्स वगैरह होते थे, जो लिस्टेड डिबेंचर्स होते थे, उसके ऊपर केवल टेन परसेंट टैक्स था। तो जितने भी थर्टी परसेंट जो टैक्स स्लैब वाले लोग होते हैं वो ज़्यादातर इन डिबेंचर के अंदर इन्वेस्ट करते थे, अच्छा खासा प्रॉफिट कमाते थे और केवल टेन परसेंट टैक्स देते थे। लेकिन इस साल बजट से उन्होंने बेसिकली ये जो टैक्स रेट थे इसको कंप्लीटली चेंज कर दिया है। तो अब जितने भी मार्केट लिंक डिबेंचर्स होंगे उसके ऊपर जो भी यहाँ पे आपको टैक्स पे करना है, आप जिस भी स्लैब के अंदर फॉल करते हैं उसके अकॉर्डिंग आपको करना पड़ेगा। साथ में गाइस जितने भी कंपनी के गवर्नमेंट बॉन्ड्स वगैरह होते हैं या कॉर्पोरेट जो बॉन्ड्स वगैरह होते हैं उन सभी के ऊपर आप टेन परसेंट का टीडीएस रेट लगने वाला है, यानी ऑलमोस्ट इक्वल टू एफडी कह सकते हैं आप। तो आप बेसिकली आप जो भी यहाँ पे इंटरेस्ट वगैरह कमाएंगे बॉन्ड्स के थ्रू या बॉन्ड को बेच करके बीच में, उसके ऊपर गाइस उससे पहले आपको जो भी इंटरेस्ट वगैरह मिलेगा, कुछ भी मिलेगा, उसके ऊपर सिंपली आपका टेन परसेंट टीडीएस कटेगा। इसके अलावा गाइस जो यहाँ पे रिट्स जो कि रियल एस्टेट के बेसिकली यूनिट्स वगैरह होते हैं या जो इन्वेट्स होते हैं उसके अंदर गाइस अगर आप इनने इन्वेस्टमेंट कर रखा है तो पहले आपको जो बेसिकली जितना भी इंटरेस्ट मिलता था या जितना भी आपको कंपोनेंट वगैरह मिलता था उसके ऊपर कोई भी टैक्सेस वगैरह नहीं लगता था। लेकिन अब ये पूरा का पूरा यहाँ पे जो यूनिट होल्डर्स होंगे उन्हीं के हैंड्स के अंदर टैक्सेबल होगा। इसके अलावा गाइस जो सबसे बड़ा चेंजेस आया है वो डेट Mutual Funds के अंदर आया है कि यहाँ पे गवर्नमेंट ने क्या किया है। पहले क्या होता था कि अगर मान लीजिए किसी भी डेट Mutual Fund के अंदर आप निवेश करते हैं और आपको तीन साल से ज्यादा हो चुका है तो उसके ऊपर अगर आप मैं टैक्स की बात करूं तो लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन की तरह काउंट होता था और सिर्फ बीस परसेंट का टैक्स लगता था और इंडेक्सेशन का आपको बेनिफिट मिल जाता था। लेकिन गाइस गवर्नमेंट ने क्या किया, अब यहाँ पे आप जो भी डेट Mutual Fund के अंदर इन्वेस्ट करेंगे और जिन भी स्कीम के अंदर थर्टी फाइव परसेंट से भी कम जो है इक्विटी का पोर्शन होगा तो उन सभी के ऊपर जो भी टैक्स लगेगा वो as per the slab rates लगेगा। मतलब ये जो ट्वेंटी परसेंट टैक्स रेट था वो हटा दिया, साथ में जो शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन की तरह उसको ट्रीट किया जाता था वो भी उन्होंने हटा दिया। मतलब अब चाहे आप एक साल के लिए होल्ड करो, तीन साल के लिए करो, दस साल के लिए करो, जो भी आप यहाँ पे जो है प्रॉफिट कमाएंगे डेट Mutual Funds के ऊपर, उसके ऊपर सिंपली आपका जो भी स्लैब रेट होगा उसी के अकॉर्डिंग आपको यहाँ पे टैक्स पे करना पड़ेगा। मतलब आप चाहे एफडी में इन्वेस्ट करो या फिर डेट Mutual Fund के अंदर, बात यहाँ पे एक ही है। इसके अलावा गाइस अगर मैं इंट्राडे के अगर टैक्सेस की बात करूँ तो इंट्राडे जो है ट्रेडिंग का एक्टिविटी का पार्ट होता है और यहाँ पे आपकी जितनी भी इनकम होती है वो स्पेक्युलेटिव इनकम कहलाती है। और इनकम टैक्स जब आप रिटर्न फाइल करते हैं तो उसके अंदर एक अलग से कॉलम भी दिया होता है। तो गाइस यहाँ पे आप जितना भी आपका जो है प्रॉफिट बनता है इंट्राडे के ऊपर, उसके ऊपर जो टैक्स है आप जिस भी स्लैब रेट के अंदर फॉल करेंगे उसके अकॉर्डिंग लगेगा। लेकिन यहाँ पे अच्छी बात ये होती है इसको बिजनेस की तरह ट्रीट किया जाता है, यानी जितने भी आपके ब्रोकरेज के एक्सपेंसेस है, ट्रेडिंग के एक्सपेंसेस है, इंटरनेट रिलेटेड कोई एक्सपेंसेस है, आपने कोई सॉफ्टवेयर वगैरह खरीद रखा है इंट्राडे के लिए, तो वो सारे एक्सपेंस आप यहाँ पे जो रिड्यूस कर पाओगे। साथ में गाइस अगर मैं फ्यूचर एंड ऑप्शन के टैक्सेस की बात करूँ तो ये भी इंट्राडे की तरह ही काम करता है, लेकिन यहाँ पे स्पेकुलेटिव इनकम की जगह सिंपली आपकी जो इनकम है वो प्योरली बिजनेस इनकम मानी जाती है। तो यहाँ पे भी आपका जो टैक्स लगेगा वो सिंपली स्लैब रेट के अकॉर्डिंग ही लगेगा और जो लॉसेस हो गए उसके ऊपर कोई भी टैक्स वगैरह नहीं लगता है, लेकिन उसको आप कैरी फॉरवर्ड कर सकते हो। अब गाइस बात करते हैं हम लोग लॉस सेट ऑफ का कॉन्सेप्ट का। तो जैसे मैं बताया कि अगर आपको प्रॉफिट होता है तो आपको टैक्स देना पड़ता है, लेकिन लेट सपोज अगर आपको लॉसेस होते हैं, चाहे इक्विटी में हो, चाहे इंट्राडे में हो, चाहे फिर एफ एंड ओ में या Mutual Fund में, किसी में भी हो, उसको सिंपली गाइस आप कैरी फॉरवर्ड कर सकते हो। लेकिन कैरी फॉरवर्ड करने के साथ में आपको एक बेनिफिट मिलता है कि आप सेट ऑफ भी कर सकते हो फ्यूचर के प्रॉफिट के साथ में। लेकिन गाइस यहाँ पे कुछ टर्म्स एंड कंडीशन होती है। अगर मैं शॉर्ट टर्म कैपिटल लॉसेस की बात करूँ तो वो केवल शॉर्ट टर्म कैपिटल प्रॉफिट्स हो गए और लॉन्ग टर्म जो कैपिटल गेन्स वगैरह हो गए उसी के अगेंस्ट में केवल सेट ऑफ हो सकते हैं। और जो LTCG जो लॉसेस होते हैं, यानी जो लॉन्ग टर्म के बेसिकली लॉसेस होते हैं, वो केवल लॉन्ग टर्म के प्रॉफिट के साथ में ही सेट ऑफ आएंगे हो सकते हैं। यानी जो LTCG का आपका लॉस है उसको आप एसटीसीजी प्रॉफिट के साथ में सेट ऑफ नहीं कर सकते। इसके अलावा जो इंट्राडे के भी जो लॉसेस है उसको केवल आप इंट्राडे के प्रॉफिट से ही सेट ऑफ कर सकते हैं, किसी और दूसरी कैटेगरी के अंदर नहीं कर पाओगे। लेकिन अच्छी बात यह एफ एंड ओ का जो लॉस होता है वो बिजनेस लॉस की तरह ट्रीट किया जाता है और उसको आप किसी भी इनकम के साथ में सेट ऑफ कर सकते हो एक्सेप्ट the salary. तो गाइस बात करते हैं कि आपको आईटीआर फाइलिंग कैसे करनी है, तो उसके लिए आपको सिंपली दो कंपोनेंट चाहिए। पहले आपको एक टैक्स स्टेटमेंट अपना डाउनलोड करना पड़ेगा, जो भी आप ब्रोकर यूज करते हैं। तो गाइस सिंपली आप जब अपने रिपोर्ट वाले सेक्शन के अंदर जाएंगे तो नीचे नीचे जाएंगे तो आपको पी एंड एल रिपोर्ट का यहाँ पे सेक्शन मिल जाता है, जो आप यहाँ पे फाइनेंशियल ईयर की पी एंड एल रिपोर्ट यहाँ पे डाउनलोड कर सकते हैं, जिसके अंदर आपको मैनुअल कैलकुलेशन करने की जरूरत नहीं है, ऑटोमेटिकली सारे प्लेटफॉर्म आपको ये चीज प्रोवाइड करते हैं। अगर आप zerodha से भी डाउनलोड करना चाहते हैं, काइट का यूज कर सकते हैं। zerodha में भी गाइस जब आप कंसोल के अंदर सिंपली जाते हैं तो आपको रिपोर्ट वाले सेक्शन के अंदर टैक्स पी एंड एल का कॉलम मिल जाता है और यहाँ पे आप सिंपली जो है financial year wise quarter one से लेकर क्वार्टर फोर तक की पूरी रिपोर्ट यहाँ पे डाउनलोड कर सकते हैं। गाइस जैसे मैंने बताया आपको यहाँ पे कैलकुलेशन करने की जरूरत नहीं है, ये अपने आप आपको कैलकुलेट करके बता देगा कितना आपका शॉर्ट टर्म कैपिटल प्रॉफिट है, कितना आपका लॉन्ग टर्म प्रॉफिट है, कितने आपके चार्जेस वगैरह है। अगर आप एफ एंड ओ में डील करते हैं तो वो चीज आपको बता देगा, Mutual Fund में डील किया आपने तो वो आपको बता देगा। इसके अलावा जो सेकंड स्टेप है, आपको आईटीआर फॉर्म चूज करना आना चाहिए। तो दो फॉर्म्स होते हैं मेनली, आईटीआर टू फॉर्म होता है और आईटीआर थ्री फॉर्म होता है। अगर आप एक सैलरी वाले बंदे और सिंपली आपकी इक्विटी स्टॉक्स से, डिलीवरी से या पे आपकी इनकम होती है, या जो इक्विटी Mutual Fund से उनकी आपकी आपसे इनकम होती है, या जो डेट Mutual Fund है उसके अंदर आप निवेश वगैरह करते हैं, तो अगर आपकी एक नॉर्मल इनकम है, मतलब सिंपली इक्विटी हो गया और डेट रिलेटेड नॉर्मली चीज़ें हो गई, तो उस केस में आप सिंपली आईटीआर टू फॉर्म को यूज़ में ले सकते हैं। लेकिन अगर आपकी बाई चांस इंट्राडे या फिर एफ एंड ओ से इनकम है तो उस केस में आपको आईटीआर थ्री लेना पड़ेगा। फिर चाहे आपकी सैलरी से भी भले ही इनकम क्यों ना हो, इक्विटी से भी क्यों नहीं इनकम हो, आप सारी चीज़ें आईटीआर थ्री के अंदर कंसिडर कर सकते हैं। गाइस आईटीआर टू और आईटीआर थ्री वगैरह कैसे फाइल होती है, इसके ऊपर मैंने ऑलरेडी डेडिकेट जो है डिटेल वीडियो ऑलरेडी बना रखे, इन सभी के लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर प्रोवाइड कर दूंगा। I hope you like this video. और गाइस ई लर्न मार्केट्स डॉट कॉम के इस फ्री ऑफ द कॉस्ट जो है कोर्स को यहाँ पे ज्वाइन करना मत भूलिएगा। बाकी अगर आपके कोई भी डाउट्स है आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। आप हमारी वेबसाइट W W dot MyOnlineCA dot in पर भी विजिट कर सकते हैं कोई भी टैक्स फाइलिंग वगैरह सर्विस लेने के लिए। Thank you guys, thank you very much.